Sony Meals में आपका स्वागत है। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई गर्म हो गया, उसमें सरसों तेल भी गर्म हो चुका है। अब उसमें आलू डाल देंगे। आलू को चला लेंगे। आलू मीडियम साइज़ के दो है और उसे छील कर और अच्छे से धोकर और लंबे साइज़ में, थोड़े मोटे साइज़ में काट लिए हैं और उसे आलू को फ्राई कर लेंगे। जब तक आलू का कलर चेंज नहीं होता है तब तक इसे फ्राई कर लेंगे। अब इसे थोड़ा सा लो फ्लेम करके और इसे ढक देंगे। इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसे चलाने के बाद इसे फिर ढक देंगे। कम से कम इसे तीन से चार बार ढक देना है और फ्लेम को ढकते वक्त लो ही रखना है, चलाते वक्त मीडियम कर लें। लेकिन ढकते वक्त लो ही फ्लेम को रखना है, क्योंकि थोड़ा मोटे आलू रहते हैं, इसलिए थोड़ा टाइम लगता है इसे फ्राई होने में। आप चाहें तो छोटे बड़े किसी साइज़ में आप काट सकते हैं। जो कलर चेंज हो गया, फ्राई हो चुका, अब इसे सारे को निकाल लेंगे। अब इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे। यदि कढ़ाई में तेल नहीं बचता है तो आप थोड़ा सा तेल डालकर और शिमला मिर्च को डाल दें, क्योंकि मैं तेल नहीं डाल रही हूँ क्योंकि तेल बचा हुआ है। और इसे लो फ्लेम या मीडियम फ्लेम करके शिमला मिर्च को भून लेना है। शिमला मिर्च एक है और उसे धोकर अच्छे से सारे बीज को निकाल दिए हैं और चौड़े साइज़ में कट कर दिए थे। शिमला मिर्च को एक से दो बार ढक देंगे। फ्लेम को ढकते वक्त लो रखेंगे। अब जो है शिमला मिर्च फ्राई हो चुका है, अब इसे निकाल लेंगे सारे को। शिमला मिर्च निकालते वक्त फ्लेम को लो रखेंगे। अब कढ़ाई में सरसों तेल नहीं है तो आप डाल सकते हैं। इसमें सरसों तेल बचा हुआ है इसलिए नहीं डाल रही हूँ। छौंक लगाने के लिए तेज़पत्ता, जीरा, सूखी लाल मिर्च और सरसों के कुछ दाने डालकर और उसे ढक देंगे। ढकना बेहद ज़रूरी है क्योंकि सरसों के दाने जो हैं बहुत ज़ोरों से चटकते हैं, जो फेस या हाथों पर पड़ सकता है, जल सकता है, इसलिए ढकना बेहद ज़रूरी है। इस जगह प्याज का पेस्ट डाल देंगे और फ्लेम को लो रखेंगे। इस जगह प्याज को अच्छे से भून लेना है। प्याज को एकदम लो फ्लेम करके, कभी मीडियम फ्लेम करके और प्याज को अच्छे से भून लेने के बाद ही इसमें मसाले डालेंगे। इस जगह बारीक से बारीक प्याज भी काट कर डाल सकते हैं और उसे भून सकते हैं। इस जगह फ्लेम को लो रखेंगे और हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे, धनिया डालेंगे और तीखी लाल मिर्च। इस जगह टमाटर का पेस्ट डाल देंगे जो एक है और छोटा ही साइज़ में है, बड़ा साइज़ में नहीं है। अब आदि और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे एक एक चम्मच। थोड़ा सा चला लेंगे। चलाने के बाद थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि ये सूखे मसाले थे इसलिए इसमें पानी डालने का ज़रूरत पड़ रहा है। जो मिक्सी जार में यदि पीस के डालते हैं तो पानी डालने का ज़रूरत नहीं है। इस जगह कश्मीरी मिर्च डाल देंगे और उसे भी चला लेंगे।
मीडियम टू लो करके और मसाले को भूंज लेंगे। मसाले जब अच्छे से भुंजा जाए तो अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और उसे चलाकर और ढक देंगे। फ्लेम को ढकते वक्त लो रखेंगे और चला लेंगे मसाले को। अब इस जगह मसाले भुजा चुका है, आलू और शिमला मिर्च डाल देंगे और उसे चला लेंगे। आलू और शिमला मिर्च अच्छे से मसाले के अंदर अच्छे से भून लेना है, जो ताकि अच्छे से मसाले मिल जाए आलू और शिमला मिर्च के अंदर। अब टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भूंज लेंगे। टमाटर का बीज सारे निकाल लिए हैं और पेस्ट में उसमें डाल दिए थे और इसे चौड़े चौड़े साइज़ में ही काट लिए हैं टमाटर को। अब जो है इसे थोड़ा सा ढक देंगे। फ्लेम को ढकते वक्त लो रखेंगे। मसाले के साथ थोड़ा सा सब्ज़ी को चला लेंगे। चलाने के बाद अब इसमें पानी डाल देंगे, क्योंकि सब्ज़ी तो पूरे भूंजे ही हुए हैं और मसाले भी। अब चेक कर लेंगे, थोड़ा पानी और डालने का ज़रूरत है। थोड़ा सा और डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि सब्ज़ी तो आधा से अधिक पक चुका है। पानी डालने के बाद इसे ढक देंगे। बीच बीच में सब्ज़ी को चलाते रहेंगे और दो से तीन बार इसे ढककर और सब्ज़ी को अच्छे से पका लेना है। सब्ज़ी को पकाने के लिए ज़रूरत पड़े तो लो फ्लेम भी कर सकते हैं। वैसे तो मीडियम टू लो करके और सब्ज़ी को पका लेंगे। इस जगह आलू को थोड़ा चेक करेंगे, क्योंकि आलू जो है मोटे साइज़ के है, जो थोड़ा आलू जो है अच्छे से उतना नहीं पका हुआ है, पक चुका है पर उतना अच्छा नहीं पका हुआ है। अब इसमें गरम मसाला डालकर और उसे चला लेंगे। चलाने के बाद इसे थोड़ा सा ढक देंगे। फ्लेम को ढकते वक्त लो रखेंगे। अब इसे फिर से चला लेंगे और उसे चेक करेंगे आलू को कि अच्छे से पका है कि नहीं। आलू जो है बहुत अच्छे से पक चुका है। अब फिर से शिमला मिर्च को एक बार चेक कर लेते हैं। शिमला मिर्च भी बहुत अच्छे से पक चुका है। इस जगह गैस को ऑफ़ कर देंगे और ढक देंगे सब्ज़ी को। सब्ज़ी बन के तैयार है। सब्ज़ी का बना हुआ दस मिनट हो चुका है। अगर वीडियो पसंद आता है आपको तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।